Hello everyone, welcome to Bharti's food. तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ cheesy Garlic bread की recipe. So let get started. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है बटर। तो जितना भी बटर आपको चाहिए उतना आप यहाँ पर ले सकते हो। तो इसे मैंने स्पून से थोड़ा सा मिक्स कर लिया है और अब इसमें मैंने ऐड किया है क्रश गार्लिक। आप इसे जो है बारीक चॉप कर कर भी ऐड कर सकते हो। करीबन आधा चम्मच ऐड किया है और आधा चम्मच मैंने कोरिएंडर लीव्स बारीक चॉप कर कर ऐड किया है। ओरिगेनो एंड चिली फ्लेक्स के मैंने एक एक पॉकेट्स ऐड कर दिए हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। ये मैंने मसाला लोफ लिया है। आप चाहो तो किसी भी तरीके का नॉर्मल भी ब्रेड आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। इसे मैं स्लाइसेस में कट कर रही हूँ। आपको जितना भी थिन स्लाइस चाहिए आप उस हिसाब से जो है इसे कट कर लेना। तो ये सारे स्लाइसेस हो चुके हैं। तो ये जो हमने गार्लिक बटर बनाया था अभी, तो इसे मैं जो है इस तरीके से इस पर अप्लाई कर रही हूँ। तो ये सारे स्लाइसेस पे मैंने अच्छे से बटर लगा दिया है और अब ये मैंने लिया है पिज़्ज़ा चीज़। तो इसे इस तरीके से जो है हमको अच्छे से स्प्रेड कर देना है और जो दूसरा वाला स्लाइस है इसे इस तरीके से उल्टा रख देना है और इसके ऊपर भी फिर से हम थोड़ा सा बटर और चीज़ डाल देंगे। ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी ऐड कर दिया है। कढ़ाई में थोड़ा सा बटर लगा दिया है और ये सारे ब्रेड्स मैंने उसमें रख दिए हैं और इसे ढक कर अब हमें करीबन टेन टू ट्वेल्व मिनट्स जो है अच्छे से जो है बेक कर लेना है एक तरीके से और लो फ्लेम पर ही करना है। ये मैंने टेन मिनट्स के बाद देखे थे तो ये रेडी हो चुके थे। अगर आपका जो है चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हुआ है तो आप और दो तीन मिनट जो है ज़्यादा भी रख सकते हो। वाव, तो ये हमारा cheesy Garlic bread जो है बनकर रेडी हो चुका है खाने के लिए और बहुत ज़्यादा चीज़ी भी बना है, आप देख सकते हो। तो कैसी लगी आपको आज की ये cheesy Garlic bread की रेसिपी? अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना और साथ ही में आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। Thank you.